महा भारत में भगवान कृष्ण का किरदार निभा कर देश भर में लोग प्रिये हुए कलाकार नितीश भारत द्वाज अपनी पत्नी से अलग हो चुके हैं और मामला अदालत में हैं हाल ही में नितीश ने अपने सेपरेशन की पुष्टी की और कहा कि तलाग बेहत दर्दनाग होता है जैसे कोई अंग काट दिया गया हो एक इंटर्व्यू में बात करते हुए नितीश ने कहा मुंबई की फैमिली कोट में उन्होंने सितंबर 2019 में तलाग की अरजी दाखिल की थी जानकारी के लिए बता दे कि नितीश की पत्नी स्मिता गाते आईये सफसर हैं दोनों की जुड़ुआ बेटियां भी हैं स्मिता के साथ नितीश की दूसरी शादी थी जो 12 साल चली उनकी पहली शादी 1991 में मौनिशा पाटल से हुई थी पहली शादी से नितीश का एक बेटा और एक बेटी है दो हजार पाच में नितीश का पहली पत्नी से तलाग हुआ था नितीश के acting career की बात करें तो मा भारत में जिस वक्त कृषिन का किरदार उन्होंने निभाया था उस समय उनकी उम्र 23 साल थी और उसके बाद उन्होंने कई TV शोज में काम किया है